Shut up and sit down.
साक्षरता पर निबंध। भोजन, वस्त्र और आवास की भांति साक्षरता भी आज के मानव की मूलभूत आवश्यकता बन गई है। रोटी, कपड़ा और मकान से मानव का विकास होता है, यानी व्यक्ति का विकास होता है, और साक्षरता से व्यक्तित्व का विकास होता है। खासकर विकास के वर्तमान दौर में निरक्षरता मानव के लिए सबसे बड़ा अभिशाप है। जब कोई निरक्षर व्यक्ति किसी को पढ़ते हुए देखता है तो आत्मग्लानि से भर जाता है। भारत के सुदूर इलाकों में अब भी बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके लिए काला अक्षर भैंस बराबर है। वे चिट्ठियां पढ़ने के लिए साक्षरों को खोजते फिरते हैं। पुस्तकों में निहित ज्ञान भंडार उनके लिए किसी काम का नहीं रहता। इस प्रकार वे ज्ञान प्राप्ति के एक बहुत बड़े माध्यम से वंचित रह जाते हैं। निरक्षरता एक प्रकार का अंधापन है, ये नीति ग्रंथों में भी कहा गया है। निरक्षरता राष्ट्र के विकास में सबसे बड़ा बाधक है। राष्ट्र के निहित राजनीतिक, सामाजिक एवं आर्थिक पिछड़ेपन की जड़ में निरक्षरता ही है। एक निरक्षर व्यक्ति राजनीतिक रूप से जागरूक नहीं होता है, वह मतदान के महत्व को नहीं समझता। जाति, धर्म एवं आर्थिक प्रलोभनों में फंसकर वह गलत प्रतिनिधियों का चयन कर बैठता है। गलत प्रतिनिधियों के चयन से प्रजातंत्र की सफलता संदिग्ध हो जाती है। इसी प्रकार बाल विवाह, दहेज प्रथा, धार्मिक कट्टरता, छुआछूत आदि सामाजिक बुराइयां निरक्षरों में ज़्यादा पाई जाती है। निरक्षरता देश के आर्थिक विकास में भी बाधक है। एक निरक्षर किसान खेती के वैज्ञानिक तरीके से अनभिज्ञ रहता है, फलतः पैदावार में वांछित बढ़ोतरी नहीं हो पाती है। निरक्षरों को सरकारी कार्यालयों में जाने, सरकारी कागजातों को समझने में काफ़ी दिक्कत होती है। इस प्रकार वे वातावरण विकास की दौड़ में पीछे रह जाते हैं। निरक्षरता उन्मूलन के लिए सरकारी स्तर पर काफ़ी प्रयास किए जा रहे हैं। ग्रामीण क्षेत्रों में प्राथमिक शिक्षा, अनौपचारिक शिक्षा एवं प्रौढ़ शिक्षा पर काफ़ी बल दिया जा रहा है। प्राथमिक विद्यालयों की संख्या बढ़ती जा रही है एवं उनमें अधिक से अधिक बच्चों का नामांकन हो, इसके लिए विद्यार्थियों में मुफ्त भोजन एवं अन्य सुविधाओं की व्यवस्था की गई है। नई शिक्षा नीति के तहत आठ से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए शिक्षा को अनिवार्य घोषित किया गया है। प्रौढ़ व्यक्तियों को साक्षर बनाने के लिए रात्रि पाठशाला की भी व्यवस्था की गई है। इन विद्यालयों में प्रौढ़ अपने काम से निवृत्त होकर अक्षर ज्ञान प्राप्त करते हैं।
इस प्रकार सरकारी स्तर पर साक्षरता अभियान चलाया जा रहा है, लेकिन सरकार में व्याप्त भ्रष्टाचार के कारण निरक्षरता उन उन्मूलन के नाम पर सिर्फ सरकारी खजाना खाली हो रहा है। यही कारण है कि आज़ादी के वर्षों बाद भी हमारे देश में साक्षरता का प्रतिशत मात्र बावन है। यह हम सब के लिए चिंता का विषय है। इसलिए निरक्षरता रूपी राक्षस के समूल विनाश के लिए सिर्फ सरकारी प्रयास ही यथेष्ट नहीं है, अपितु देश के सभी साक्षरों को भी प्रभावकारी भूमिका निभानी होगी। प्रत्येक साक्षर भाई बहनों को यह प्रयास करना चाहिए कि वे कम से कम दस निरक्षरों को साक्षर बनाएं। किसी भी राष्ट्र के समग्र विकास के लिए राष्ट्र के मुख्य धारा से जुड़ना चाहिए, लेकिन निरक्षर व्यक्ति शिक्षा के अभाव में राष्ट्र की मुख्य धारा से जुड़ नहीं पाता। इस प्रकार आज भी भारत की लगभग आधी आबादी राष्ट्र की मुख्य धारा से कटी हुई है। ऐसे में एक मजबूत भारत का कामना हम कैसे कर सकते हैं? कौन जानता है कि निरक्षरों की इन बस्तियों में ही महान गणितज्ञ, अर्थशास्त्री, देश रत्न डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और संविधान निर्माता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर निकल पड़े। यह तो तय है कि संपूर्ण साक्षरता का मशाल जलाकर ज्योतिर्मय भारत का निर्माण किया जा सकता है।